हेलो दोस्तों, welcome back to another video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों इस इंटरेस्टिंग वीडियो में बात करने वाले 220F versus NS 200 के बारे में, दोनों का कंपैरिजन करने वाले हैं कि दोनों में आपको क्या-क्या डिफरेंसेस देखने को मिलता है, 220F लेनी चाहिए या फिर NS 200 लेना चाहिए, इसके बारे में आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। सो I hope दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक कर देना, और ये हमारा श्रवण भाई या वंदना बजाज का भाई से बात करना है तो ज़रूर आप लोग इसको मैसेज कर सकते हो। चलिए दोस्तों बात करते हैं दोनों बाइक के बारे में। अगर चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोनों के प्राइस के बारे में कि दोनों में कितना प्राइस डिफरेंसेस देखने को मिलता है। अब ऑब्वियस सी बात है, कोई भी बाइक खरीदने वाले तो सबसे पहले ये सोचते हैं कि जेब में पैसे कितने हैं। जितना हमारे पास बजट होता है, जितना हमारे पास पैसा होता है, उसके हिसाब से हम किसी चीज़ को डिसाइड करते हैं। N S two hundred ex showroom price around one lakh forty seven thousand, एक लाख सैंतालीस हज़ार रुपये की एक्स एंड 220F आपको one lakh thirty nine thousand, एक लाख उनचालीस हज़ार रुपये के आसपास की जो है एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिल जाती है। अगर आप दोनों का कंपैरिजन करोगे तो कहीं ना कहीं अपनी जो 220F है वो NS से लगभग 8 से दस हज़ार रुपये सस्ती है, पर ऐसा क्यों वो आपको आगे पता चलेगा। चलिए कंपैरिजन में आते हैं। सबसे पहले दोनों के रिव्यू में आते हैं। सबसे पहले आप दोनों का फ्रंट लुक देख लीजिए। फ्रंट लुक में दोनों ही बाइक बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे कहीं ना कहीं अपनी जो 220F है ना वो फेयरिंग होने की वजह से थोड़ी ज़्यादा बेटर लगती है as compare to NS 200। और आप देख पा रहे हैं लाइटिंग में, लाइटिंग में 220F यहाँ पे सीधे सीधे विनर है। रीज़न ये है कि इसमें आपको डुअल लाइट मिलेगी, एक आपको प्रोजेक्टर लाइट भी मिलती है और एक आपको हेलोजन बल्ब भी देखने को मिलता है। इसका एडवांटेज आपको 220F में मिलेगा, जो यहाँ पे ये सीधे सीधे विनर है। टर्न सिंगल है, बल्ब मिलता है। लेकिन अपनी जो NS 200 है इसमें आपको सिंगल हेलोजन लाइट जो देखने को मिल जाती है, एक सिंगल यहाँ पे बल्ब है और एक एल एक प्रोजेक्टर लाइट और एक बल्ब है। तो 220F lighting के मामले में यहाँ पे सीधे सीधे विनर है as compare to NS 200। तो भाई मेरा यहाँ पे मतलब उठ जाता है 220 को। बात कर लेते हैं अब दोनों के सस्पेंशन के बारे में। तो भैया अपनी NS अब अपडेट हो गई है, NS का कोई कंपेरिजन नहीं 220 से, क्योंकि 220 में आज भी आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलता है, बट अपनी NS 200 में आपको USD यानी कि अपसाइड डाउन जो सस्पेंशन है वो देखने को मिलता है। तो इसका एडवांटेज आपको कहीं ना कहीं NS 200 में देखने को मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि USD fork suspension obvious सी बात है ज़्यादा बेटर होते हैं as compare to normal telescopic suspension. Tyre size में अपनी NS में फ्रंट में वन वन जीरो एटी के टायर है, 220F में नाइन्टी नाइन्टी के टायर मिलते हैं। टायर भी NS में थोड़े बेहतर है। बात कर ले ब्रेकिंग के बारे में। ब्रेकिंग में दोस्तों यहाँ पे NS फिर से विनर है क्योंकि इसमें अपडेट हो चुका है। अब आप लोगों को बाइक में dual channel anti lock braking system देखने को मिलता है, बट अपनी 220F में आपको single channel anti lock braking system देखने को मिलता है। तो ये भी एक अपडेट आपको NS में मिलेगा, मतलब अच्छा मिलेगा कि डुअल चैनल ABS है और वो सिंगल चैनल ABS है। प्लेट साइज़ भी बड़ी है अपनी NS की, NS की लगभग तीन सौ एम एम की या 220F की लगभग दो सौ अस्सी एम एम के आसपास की मिल जाती है। बात कर लेते हैं अब दोनों के इंजन कंपैरिजन के बारे में। और इंजन में दोनों ना बहुत बड़ा डिफरेंसेस है, क्योंकि एक तरफ ऑयल कूल इंजन है और एक तरफ लिक्विड कूल इंजन है, ठीक है।
220 एफ में आपको 220 सीसी का सिंगल सिलेंडर एस जो इंजन है वो ऑयल कूलिंग इंजन के साथ में देखने को मिलता है। बट अपनी एनएस में आपको पता है दोस्तों one double nine point five CC का liquid cool four stroke S O S C four valve जो इंजन है वो आपको देखने को मिलता है, जो कि लिक्विड कूल इंजन के साथ में आता है। तो अपनी जो 220 एफ है वो भाई कहीं ना कहीं एनएस से थोड़ी कम पावरफुल है, लेकिन परफॉर्मेंस वाइज दोनों ऑलमोस्ट सेम परफॉर्म करती है, यहाँ पे उतना कोई डिफरेंसेस होता नहीं है। 220 एफ जो है अपनी लगभग 20.4 के आसपास की पीएस पावर जनरेट करती है। अपनी जो ns 200 है लगभग 24.5 के आसपास की पीएस पावर जनरेट करती है। ns 200 में आपको बताना चाहूँगा 18.7 के आसपास का न्यूटन मीटर टॉर्क है एंड 220 में दोनों ही बाइक आपको माइलेज नहीं देगी आपको। 220 F top and 140 जाती है, एन एस 150 तक चले जाती है। जीरो टू हंड्रेड में 220 एफ को 10.5 सेकंड लगते हैं, एन एस को 10 सेकंड के आसपास के लगते हैं। इंडिकेटर देखने को मिल जाता है, क्योंकि वीडियो अच्छा लगी चैनल पे कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।